नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 18 अप्रैल के पंचांग राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत दो हज़ार उन्यासी मास चल रहा है वैशाख का, तिथि कृष्ण पक्ष की द्वितीया की तिथि है, सोमवार का दिन है, नक्षत्र है विशाखा, योग है सिद्धि और करण है तैतिल। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए परिश्रम और प्रयासों से सभी कार्यों में सफलता मिलेगी, लेकिन आज उधार रुपया पैसा लेने से और अपना पैसा उधार देने से आपको बचना चाहिए। ओम गुणातीताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। रात्रि काल में बाग बगीचे में उपवन में जाने से आपको बचना होगा। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए जोखिम लेने से नुकसान उठाना पड़ सकता है, इसलिए महत्वपूर्ण निर्णय बहुत ही सोच समझ करके करें। ओम ग्रहपतये नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। यात्रा में लापरवाही करने से आपको बचना चाहिए। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए परिजन, दोस्त, रिश्तेदार आज आपको पूरा पूरा सहयोग करेंगे। जमीन जायदाद के मामले में वाद विवाद में पड़ने से आपको बचना चाहिए। ओम गौरी पुत्राय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। दिन में शयन करने से आपको बचना होगा। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए क्रोध पर नियंत्रण और वाणी पर संयम रखें, अन्यथा गंभीर वाद विवाद होने की संभावना दिखती है। स्वास्थ्य आपका आज सामान्य रहेगा। ओम चक्रिणे नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करें। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए दाम्पत्य जीवन सुखद रहेगा। क्रोध पर नियंत्रण करना आपके लिए बहुत जरूरी है। ओम चंडाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। भूखे पेट घर से निकलने से आपको बचना होगा। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आकस्मिक धन प्राप्ति हो सकती है। परिवार का माहौल अच्छा रहेगा और परिजनों के साथ दिन आनंदपूर्वक व्यतीत होगा। ओम चतुराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। किसी वृद्ध व्यक्ति का अनादर या उनकी बातों की अनदेखी करने से आपको बचना चाहिए। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए रुपए पैसे के लेन देन और कोर्ट कचहरी के कार्यों से दूर रहना आपके लिए बेहतर होगा। ओम कांताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मानसिक तनाव से आपको बचना चाहिए। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए धार्मिक कार्यों में भाग ले सकते हैं। ईश्वर भक्ति मन को शांति प्रदान करेगी। ओम कृतने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। संपत्ति या उसके अलावा अन्य कहीं निवेश की योजना हो तो उससे आपको बचना होगा। धनु राशि, धनु राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा, लेकिन ध्यान रहे कि आपकी बातों से किसी को ठेस न पहुंचे। ओम कैवल्य सुखदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। दिल की बात आप हर किसी से चर्चा न करें। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार का माहौल अच्छा रहेगा, लेकिन किसी बात को लेकर के गंभीर वाद विवाद या परिवार में बहस की स्थिति जन्म ले सकती है।
ओम गजाननाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें, आलस्य बिल्कुल भी आपको सुहाएगा नहीं। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार का माहौल ठीक रहेगा, लेकिन वाणी पर नियंत्रण रखना बहुत ही आवश्यक होगा, वरना किसी गंभीर वाद विवाद की स्थिति दिखाई देती है। वाहन चलाते समय भी आपको सावधानी रखनी होगी और खान पान में भी आज आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। ओम गणेश्वराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें, लंबी दूरी की यात्रा करने से आपको बचना चाहिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए परिजन मित्रों के साथ किसी यात्रा या पिकनिक पर जा सकते हैं, स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा। ओम गतिने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें, संध्या काल में अध्ययन आपके लिए उचित नहीं है। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपकी उन्नति और प्रगति में बाधक हो सकता है आपके घर की छत पर रखा हुआ पानी का टैंक। कई बार क्या होता है कि अगर आपने सही दिशा में रखा तो आपको उसका लाभ मिलेगा, और अगर आपने अनजाने में गलत दिशा में उसको रख दिया ओवरहेड टैंक को जो छत पर रखा जाता है पानी का टैंक, तो जीवन में तबाही आ जाती है। क्या है पूरा मामला, बहुत ध्यान से सुनिए। जरूरत के समय पानी की कमी नहीं हो, इसलिए लोग अपने घर की छत पर पानी की टंकी रखवाते हैं, लगवाते हैं। टैंक लगवाते समय आमतौर पर यह ध्यान नहीं रखा जाता कि टैंक रखने की सही दिशा वास्तुशास्त्र के अनुसार क्या होनी चाहिए। जबकि वास्तुशास्त्र के अनुसार पानी का टैंक वास्तु को बहुत अधिक प्रभावित करता है। उपयुक्त दिशा में टैंक नहीं होने पर व्यक्ति को आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इससे उन्नति में, प्रगति में बाधा आती है और स्वास्थ्य हमेशा जो है प्रभावित रहता है। इसलिए पानी के टैंक को लगवाते समय वास्तुशास्त्र के नियमों का पूरा पूरा ध्यान रखा जाना चाहिए। वास्तुशास्त्र के नियम के अनुसार उत्तर और पूर्व दिशा जो है वो जल के लिए उत्तम दिशा बताई गई है। इस दिशा में घर के अंदर वाटर प्यूरिफायर, पानी का घड़ा और दूसरे जल के पात्र होना या बोरिंग वगैरह होना बहुत ही शुभ होता है। जबकि इस दिशा में पानी का टैंक अगर छत पर रख दिया जाए तो वो गंभीर वास्तु दोष को उत्पन्न करता है, क्योंकि ये पूरे घर के भार को एक तरफ बढ़ा देता है। ये दिशा भारी करने की नहीं है। अगर भार रखना है, ओवरहेड टैंक रखना है, तो उसकी दिशा हमारे शास्त्रों में दूसरी बताई गई। इससे व्यापार में नुकसान होता है, घर में रहने वाले लोगों का स्वास्थ्य हमेशा प्रभावित रहता है, व्यवहार में बहुत चिड़चिड़ापन बना रहता है, स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव रहता है, आकस्मिक दुर्घटना इत्यादि की संभावना भी इससे बढ़ जाती है। उत्तर पूर्व की दिशा भी पानी का टैंक रखने के लिए उचित नहीं है, इससे तनाव बढ़ता है और पढ़ने लिखने में बच्चों का मन नहीं लगता। दक्षिण और पश्चिम की दिशा जो है वो नैऋत्य कोण जिसे कहा जाता है, दक्षिण और पश्चिम का वो स्थान जो है भारी रखने का नियम शास्त्रों में बताया गया। वहां पर अगर आप ओवरहेड टैंक रखवाएंगे, छत पर पानी की टंकी रखवाएंगे, तो वो काफी हद तक ठीक होता है।
दक्षिण और पूर्व की दिशा जिसे आग्नेय कोण कहते हैं, ये भी पानी का टैंक रखने के लिए ठीक नहीं मानी जाती क्योंकि ये अग्नि की दिशा है। आग और पानी के विरोध से घर में तरह तरह की प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी, लड़ाई झगड़े, बंटवारे की स्थिति, आपस में मारपीट, खून खराबे की स्थिति और इसके अलावा रोग, बीमारी, दुर्घटना वगैरह, नहीं तो घर में आग लगना, शॉर्ट सर्किट वगैरह होना, अप्लायंसेस जलना, ये सब बहुत आम घटनाएं हो जाती हैं। तो ऐसे में सबसे उचित दिशा अगर कोई बचती है तो फिर वो दक्षिण और पश्चिम की दिशा बचती है। साउथ वेस्ट कॉर्नर जो है, नैऋत्य कोण जिसे कहते हैं ओवरहेड टैंक के लिए, वहाँ पर अगर आप टंकी रखते हैं तो वो सबसे उचित होता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे यूट्यूब चैनल से प्राप्त होती हैं वो निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।